नमस्कार, आप देख रहे हैं आपकी बात संवाद 365 के साथ और मैं हूँ पुष्पा पुंडीर। कहते हैं सपने देखने वाले को हिम्मत देने वाले मजबूत हाथ अगर मिल जाएं तो तस्वीर बदलते देर नहीं लगती, फिर चाहे हालात कितने भी मुश्किल क्यों ना हो। आज के जो हमारे मेहमान हैं उनकी कहानी भी कुछ ऐसी ही है। एक दुर्घटना में दिव्यांग हो जाने के बाद भी उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और उत्तराखंड में गायन के क्षेत्र में एक अलग मुकाम हासिल किया।
एक जनवरी उन्नीस सौ तिरासी को जन्मे उत्तराखंडी गायक वीरू जोशी का सपना आर्मी ज्वाइन करने का था, लेकिन किस्मत को शायद कुछ और ही मंजूर था। उनका ये सपना उस वक्त चकनाचूर हो गया जब एक सड़क हादसे में उन्होंने अपने दोनों पैर गंवा दिए। लेकिन कुछ घर गुजरने का जज्बा ऐसा था कि वीरू जोशी ने फिर भी हार नहीं मानी और चल पड़े अपने संघर्ष से एक नई कहानी लिखने। उन्होंने अपनी जिंदगी की फिर से एक नई शुरुआत की और गायकी के क्षेत्र में एक के बाद एक नए आयाम गढ़ते चले गए। उन्होंने कई उत्तराखंडी एल्बम के लिए गीत तो लिखे ही हैं, साथ ही अपनी आवाज भी दी है। उनके इस संघर्ष में कई लोग वीरू जोशी के साथ खड़े रहे, जिनमें ममतामयी माता मंगला और परम श्रद्धेय भोले जी महाराज का भी खासा योगदान रहा। तो आइए देखते हैं गायक वीरू जोशी से खास मुलाकात, आपकी बात संवाद 365 के साथ।
आइए बात करते हैं गायक वीरू जोशी से और सुनते हैं उनकी कहानी उन्हीं की जुबानी। वीरू जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम आपकी बात संवाद 365 के साथ में।
धन्यवाद संवाद 365 का जो मेरे तक पहुंचा, और मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं इस चैनल का जो लोकप्रियता इस चैनल की इस समय पूरे उत्तराखंड में चल रही है और आज मेरे तक पहुंची, मैं उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं संवाद 365 का।
वीरू जी, आपके हुनर के बारे में तो सब जानते हैं, लेकिन अपने हौसले से आपने एक नई कहानी लिख दी। जिंदगी में जो आपके साथ हुआ शायद किसी और के साथ होता तो वो हिम्मत हार जाता, लेकिन आपने अपने हौसले को टूटने नहीं दिया। तो मैं ये जानना चाहती हूँ और हमारे व्यूवर्स भी ज़रूर जानना चाहेंगे कि क्या था वो लाइफ टर्निंग मोमेंट आपका, कैसे हुआ था सब?
मैम, 27 मई 1999 को मैं जब 10वीं की परीक्षा दी तो उसका रिजल्ट खुलने को आ रहा था, तो मैं उसके रिजल्ट सुनने के लिए अपने गांव से थोड़ी दूरी पे जा रहा था जहां हमारा एक मार्केट होता है। तो उसके बीच में एक जीप दुर्घटना हो गई, जिसकी वजह से मेरी रीढ़ की हड्डी पे चोट लगने के कारण मैं हमेशा के लिए मेरे पास ये स्थिति आ गई थी कि मुझे अब पूरा जीवन व्हील चेयर पे ही रहना था। तो उसके बाद मुझे वहाँ से हॉस्पिटल ले ले जाया गया और डॉक्टर से पता चला कि आपकी स्पाइनल कॉर्ड में इंजरी है, तो आप आप हमेशा व्हील चेयर में रहेंगे। तो वहीं पे से मेरे लिए एक बहुत बुरा दौर भी था, लेकिन उसी से पूरा परिवार का सपोर्ट और मेरी पूरी जो गांव दोस्तों का सपोर्ट था, वहीं पे से मुझे एक हौसला मिला और थोड़ी एक जीने की आस बढ़ी।
वीरू जी, कहीं आपको लगा होगा कि सब खत्म हो गया, अब मुझसे नहीं होगा, ये मन में आया था कभी आपके?
बिल्कुल, जब डॉक्टर ने ये कह दिया था कि अब आप हमेशा व्हीलचेयर में रहोगे तो उसके बाद तो आप भी सोच सकते हो कि किसी के लिए एक जवान लड़का, मैं 19 साल 18 साल का उस समय मेरी उम्र थी, तो कैसा लगा होगा मेरे पे और मेरे परिवार पे। लेकिन मेरा परिवार ने हमेशा मेरा साथ दिया। उन्होंने कहा नहीं, अगर आप मन से नहीं हार सकते तो आपको कोई नहीं हरा सकता। तो उसके बाद थोड़ी मुझे हौसला बढ़ा। तो मेरा परिवार ही मैं कह सकता हूँ कि मेरा सबसे बड़ा सपोर्टेबल रहा शुरुआत की दौर में।
वीरू जी, बिल्कुल सही कहा आपने, अपनों का साथ अगर है तो हर मुश्किल आसान हो जाती है। अब अगला सवाल मेरा आपसे ये है कि आपका जन्म स्थान कहाँ है, कहाँ से हैं आप?
मैं वैसे अपने आप को पूरा उत्तराखंड का मानता हूँ, लेकिन अगर आप कहते हैं कि आप कहाँ से हो तो मेरा ग्राम पोस्ट चेपड़ू है और मैं थराली का रहने वाला हूँ और मेरा ज़िला चमोली है।
वीरू जी, बहुत अच्छी बात आपने कही है कि पूरा उत्तराखंड ही आपका है। अब अगला सवाल मेरा आपसे ये है कि गायन के क्षेत्र में आप इतना अच्छा काम कर रहे हैं, एक अलग मुकाम आपने हासिल किया है, तो बचपन में आपने कभी सोचा था कि गायकी में जाएंगे या सिंगिंग करेंगे? क्या बनना चाहते थे आप?
मैं मैं स्कूल टाइम से ही थोड़ी बहुत गाना गाने का शौक़ रखता था। तो स्कूल में जो कार्यक्रम होते थे 15 अगस्त 26 जनवरी, उसमें मैं गाना गाता था तो सब मेरे दोस्त लोग, टीचर लोग बहुत वाहवाही करते थे। तो मुझे भी लगता था कि थोड़ी बहुत मेरा गाने में भी रुझान था। लेकिन मेरा ये मन था कि मैं एक दिन जब मैं हाई स्कूल पास और इंटर पास करूँगा तो मैं देश की सेवा करूँगा, क्योंकि मेरे देश की सेवा करने के लिए इसलिए जज्बा था कि क्योंकि मेरे पिताजी खुद एक आर्मी में रह चुके थे और मेरे ताऊ जी के लड़के भी आर्मी में रहते थे। मेरे गांव में हर परिवार से एक आर्मी में था, तो मुझे ये लगता था कि मैं ज़रूर एक दिन फौज में जाके देश की सेवा करूँगा।
वीरू जी, बहुत अच्छा लगा ये जान के कि सिंगिंग के साथ साथ आपका रुझान फौज की तरफ भी था। वीरू जी, ये कहना चाहूँगी मैं आपसे कि कई दिव्यांग लोगों से मैं मिली हूँ और उनकी एनर्जी लेवल जो होता है और आपकी एनर्जी जो है उसमें बहुत ज़्यादा अंतर है, तो कहाँ से आई आपके अंदर इतनी सकारात्मकता, ये पॉजिटिव एनर्जी?
मैडम, जैसे कि आप जानते हैं कि मैं एक सैनिक का बेटा हूँ। मेरे परिवार से मेरे पिताजी एक आर्मी में रहे हैं और उनने 99 में जो वार हुआ था कारगिल युद्ध, उसमें वो सहभाग किया। तो मुझे एक हिम्मत वहाँ पे से मिली कि जब मेरे पिताजी आर्मी में देश की सेवा कर सकते हैं, अगर मेरी हिम्मत टूट गई तो कहीं ना कहीं उनका भी हौसला टूट जाएगा। और मैं खुद मेरे परिवार से ही 6 जून को शहीद भवानी दत्त जोशी, जो अशोक चक्र सम्मानित हैं, पहले व्यक्ति जो उत्तराखंड के स्वर्ण मंदिर में जो युद्ध हुआ था वहाँ पे वो शहीद हुए थे और उनको अशोक चक्र से नवाजा गया था। तो मेरे सामने तो मेरे पूरा परिवार बोलो आप, मेरा गांव बोलो, पूरा एक आर्मी से भरा हुआ है। तो उनके बीच में पला बड़ा हुआ हूँ, तो इसलिए मेरे को ये हिम्मत, ये एनर्जी उन लोगों से मिली है।
वीरू जी, आपके इस जज्बे को, आपके हौसले को हमारा सलाम।
और वीरू जी, अभी मैं आपके साथ कार में बैठ के घूमी हूँ, एक ड्राइव हमने ली है और मुझे ये कहीं से भी महसूस नहीं हुआ कि आपके दोनों पैर पूरी तरह काम नहीं करते। बहुत अच्छी तरह आप कार चलाते हैं। तो कहाँ से आपके दिमाग में ये सोच आई कि मुझे इस तरह से कार बनानी है?
मैडम, जैसे मैंने आपको कहा था कि मैंने कभी अपने आप को दिव्यांग समझा ही नहीं है, तो मैंने सोचा कि यार एक शायद ये कमी रह गई होगी कि मैं अपने साथ जब कभी जाता था तो अपने साथ गाड़ी चलाने वाला ले जाता था। तो मैंने सर्च ऐसे ही इंटरनेट के माध्यम से हैंडीकैप कार सर्च किया तो मुझे पता चला कि हाँ ऐसा होता है। तो फिर मैंने अपने हिसाब से उन लोगों से संपर्क किया, अपने लिए सारा सिस्टम, हाथ पे ब्रेक, हाथ पे क्लच, हाथ पे एक्सीलेटर बनवाया, जो कि उत्तराखंड की शायद पहली गाड़ी है जिस पे हाथ पे एक्सीलेटर, एक ही हाथ से ब्रेक, एक ही हाथ से क्लच है। तो उसको चला के जो मैं अपना आप को हौसला समझा, तो मैंने ये सोचा जिस दिन मैंने वो कार चलाई तो मैंने ये सोचा कि आज मेरे पाँव मेरे पे वापस आ गए। क्यों? क्योंकि मैं एक जगह से दूसरी जगह जाने लग गया था, जबकि मेरे साथ कोई नहीं रहता था, और दूसरी जगह से अपने घर आने लग गया था। तो आज मैं पूरे उत्तराखंड में घूमता हूँ, जहाँ मेरा मन करता घूमने के लिए मैं उस कार में बैठता हूँ व्हील चेयर के माध्यम से, और पूरे जहाँ मुझे जाना होता वहाँ घूम घूम के आता हूँ। तो मुझे ऐसा लगता है कि बिल्कुल वो कार शायद मेरा एक सपना है, मेरे लिए एक हाथ पाँव के बराबर है वो, कि मुझे जो इस जगह से दूसरी जगह ले जाती है। तो वो कार मेरे लिए एक बहुत बड़ी प्रेरणा स्रोत है मेरे लिए।
तो कार चलाना आप पहले से जानते थे या फिर इस हादसे के बाद आपने ये सीखी?
मैडम, बचपन से थोड़ी बहुत, जब मैं दसवीं में गया था तो गांव में थोड़ी बहुत गाड़ी सीखा था, लेकिन बाद में जब ये गाड़ी मेरे पास आई तो मैंने एक हफ्ते तक, आप यकीन नहीं करेंगे कि जिस दिन मैंने ये, ये हौसला बनाया कि मैं कार चलाना सीखूंगा, तो मैं एक हफ्ते तक बिल्कुल कंटिन्यू सीखते रहा, तब जाके मैं कार चलाने लगा। तो आज पूरे उत्तराखंड में घूम रहा हूँ, तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात।
बिल्कुल, बहुत बड़ी बात यह है और कोई ये सोच नहीं सकता कि दोनों पैर पूरी तरह काम न करने के बाद भी कोई इतनी अच्छी गाड़ी चला सकता है। तो अगला सवाल मेरा आपसे ये है कि आप एक सिंगर हैं, मंच पर कई प्रस्तुतियां देते हैं, तो कभी ऐसा हुआ कि आपको मंच पर जाने में असुविधा महसूस हुई हो? क्या चैलेंजेस आपके सामने रहते हैं?
मैडम, जब मैं स्टेज प्रोग्राम करने जाता हूँ तो मंच पे जो आयोजक होते हैं वो मेरे व्हील चेयर के लिए रैंप बना के रखते हैं, अगर कि जो कि व्हील चेयर सीधे स्टेज तक चले जाए। और कहीं-कहीं तो कोई प्रोग्राम ऐसा होता है कि मेरे कई प्रोग्राम ऐसे भी हुए कि जहाँ पे जो मुख्य अतिथि थे उन्हीं लोगों ने ही मेरी चेयर उठा के सीढ़ियों से ऊपर मंच तक ले गए। तो ये भी मेरे लिए एक बहुत बड़ी चुनौती थी और मेरा दिल कहीं ना कहीं बहुत खुश भी हुआ कि आयोजक भी इतनी मदद करने के बाद कहीं चाहते हैं कि ये दिव्यांग लोग भी एक अपनी प्रस्तुति दें।
बिल्कुल। वीरू जी, आपने भारत में और भारत के बाहर भी कोई प्रस्तुति दी है और ये मंच पर आपको परफॉर्म करने में कोई समस्या कभी महसूस हुई?
मैडम, मैं उत्तराखंड में तो सब जगह कार्यक्रम करते रहता हूँ। उत्तराखंड से बाहर मैंने दिल्ली में अपना प्रस्तुति दी है, बम्बई में अपनी प्रस्तुति दी है, चंडीगढ़ में अपनी प्रस्तुति दी है। देश विदेश से अभी तक मेरे पास कोई ऐसा ऑफ़र आया नहीं कि आप यहाँ पे कार्यक्रम करें, लेकिन आज सरकार ने हम लोगों के लिए इतनी अच्छी व्यवस्थाएँ की हैं कि मुझे कभी ये महसूस होता ही नहीं कि मैं एक व्हील चेयर के साथ यहाँ से बम्बई जाऊँ या यहाँ से दिल्ली जाऊँ या यहाँ से चंडीगढ़ जाऊँ, क्योंकि सरकार की इतनी अच्छी व्यवस्था है, चाहे वो बाई एयर हो चाहे बाई ट्रेन हो, तो मुझे महसूस ही नहीं होता कि मैं एक व्हील चेयर के साथ इतने दूर जा रहा हूँ।
तो इसका मतलब उत्तराखंड के बाहर भी आप कई जगहों पर अपनी प्रस्तुतियाँ देते रहे हैं। तो वीरू जी, आ, मैं ये चाहती हूँ कि देश विदेश से जो हमारे व्यूवर्स हमें देख रहे हैं, आपको सुन रहे हैं, आप उनके लिए एक कोई लाइन गुनगुना देंगे?
बिल्कुल मैडम, मैं ज़रूर गाऊंगा। मैं नंदा देवी के क्षेत्र से आता हूँ, तो मैं चाहूँगा कि सबसे पहले प्रस्तुति मैं अपने नंदा देवी की दूँ। बारह वर्ष में एक बार यात्रा चलती है नंदा देवी राजजात की, तो उसी पे ही मैंने खुद अपना गाना लिखा हुआ था, तो दो लाइन आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। बारह बरस माँ फिर बड़ी तेरी जात, बारह बरस माँ फिर बड़ी तेरी जात, आशीष दे माँ सिमली पर भात, बारह बरस माँ फिर बड़ी तेरी जात। उकरी दे आस हम ते जुड़ियूं रो विश्वास, मुल्क की खैर विपदा लीजिए कैलाश, स्यूंद सिरवाणा रखी सदा देणो हाथ, बारह बरस माँ फिर बड़ी तेरी जात, आशीष दे माँ सिमली पर भात, बारह बरस माँ फिर बड़ी तेरी जात।
वीरू जी बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छा लगा ये, और ऐसा लग रहा था कि मैं नंदा देवी के द्वार पर पहुंच गई हूँ। वीरू जी, अगला सवाल मेरा आपसे ये है कि आपने कितने गीत लिखे हैं, कितने गीत आप गा चुके हैं और कितने एल्बम में आपने अपनी आवाज़ दी है?
मैडम, मैं 2006 के बाद गाना लिखना मैंने शुरू किया, उसके बाद मैंने अभी तक चार पांच एल्बम अपने मार्केट में निकाल दिए, जो कि लोगों का मेरे को बहुत प्यार और आशीर्वाद मिला, सबने बहुत पसंद किए मेरे एल्बमों को।
वीरू जी, आपके कई गीत मैंने सुने हैं, बल्कि लगभग सारे गीत मैंने सुने हैं। कई उसमें आध्यात्मिक गीत भी हैं, उसमें रोमांटिक सॉन्ग हैं, सैड सॉन्ग हैं, अपने जीवन के ऊपर आपने अपनी आप बीती भी उसमें गाया है। लेकिन कहीं भी मुझे ये नहीं लगा कि उसमें कोई फूहड़ता हो, जैसे कि कई सिंगर्स आजकल ये करते हैं और एक शॉर्टकट भी होता है वो हिट होने के लिए। तो कहाँ ये कोई आपकी स्ट्रेटजी है कि इस तरह का मुझे नहीं गाना है?
मैडम, मैं ये सोचता हूँ कि संगीत एक साधना है, हमें सब माँ सरस्वती का ऐसा वरदान होता है कि हमको मतलब ऐसे चीज़ गाना चाहिए या ऐसे शब्दों का प्रयोग करना चाहिए जो सीधा श्रोताओं के दिल तक पहुँचे।
बिल्कुल।
तो मैं तो वैसे भी माँ नंदा देवी के क्षेत्र से आता हूँ। मैं ये नहीं चाहता हूँ कि मेरे शब्दों से मेरे गांव का नाम ख़राब हो, मेरे क्षेत्र का नाम ख़राब हो, मेरे ज़िले का नाम ख़राब हो। तो मैं यही चाहता ही हूँ कि मैं जो भी शब्द कहूँ वो बिल्कुल एक हृदय से हो और लोगों के हृदय तक पहुँचे। मैं ये काम जानता हूँ।
वीरू जी, आपके कई गीत मैंने सुने, लेकिन आपका एक गीत आपने जो अपनी आप बीती जिसमें आपने बयां की है, उसे सुनकर मुझे बहुत ज़्यादा अंदर से, मतलब मैं इतनी भावुक हो गई कि मेरी आंखों से आंसू छलक पड़े। तो कब आपने ये गीत लिखा? और मैं चाहती हूँ हमारे व्यूवर्स के लिए, देश विदेश से जो लोग हमें देख रहे हैं, उनके लिए आप एक बार ये गीत गुनगुना दें।
ज़रूर मैडम, इस गीत के पीछे भी एक रीज़न था कि जब मैं पहाड़ से पहले बार दिल्ली पहुंचा तो वहाँ पे तब स्टूडियो Dehradun में नहीं हुआ करते थे, उस समय दिल्ली में ही स्टूडियो हुआ करते थे। तो जब मैं उन सीढ़ियों से ऊपर जाता था अपने दोस्त के साथ, तो वहाँ पे संगीतकार श्री संजय कुमोला जी और मीना दीदी जी थे। तो उन्होंने कहा, बीरू तो इतना संघर्ष करता है, उस पहाड़ से इस दिल्ली तक पहुँच गया और इतनी सीढ़ियों से ऊपर आना और नीचे जाना, तो क्यों ना हम आज एक ऐसा गीत बनाएं कि जो आप अपने जीवन पर आधारित जो इस संघर्ष कर रहे हैं उसको दिखाएं। तो मैंने फिर हम सब लोगों ने मिल के उस गीत को लिखा, फिर मैंने उसको रिकॉर्ड किया, तो लोगों ने बहुत सराहा उस गीत को। तो मैं चाहूँगा उसकी दो लाइन आप तक ज़रूर गुनगुनाऊंगा। हे विधाता कन करी त्वेन मेरा गेल, हे विधाता कन करी त्वेन मेरा गेल, नींद चैन खुए दीनी सुपना मेरा तोड़ देनी, क्या मिली विधाता त्वेते मैं दगाड़ी खेल खेली, हे विधाता कन करी त्वेन मेरा गेल।
वीरू जी, वास्तव में आपका ये गीत जो है बहुत ही ज़्यादा भावुक करने वाला है और मैं चाहती हूँ कि जो हमारे व्यूवर्स, जो देश विदेश से जो लोग हमें देख रहे हैं, वो इस गाने को पूरा सुने और मुझे पूरी उम्मीद है कि वो भी इसे इतना ही पसंद करेंगे। वीरू जी, आपका जीवन एक संघर्ष है, आप प्रेरणा हैं सभी दिव्यांगों के लिए और कई लोगों के लिए। तो जाते जाते आप एक कोई मैसेज देना चाहेंगे हमारे व्यूवर्स को, देश विदेश से जो लोग हमें देख रहे हैं उन्हें?
बिल्कुल मैम, अगर मैं चाहूँ तो चार लाइन में कहूँगा कि गर अंधेरों से लड़ना ये खुद ही आ जाएगा, सिर्फ समा की तरह खुद को जला कर देखिए, ज़िंदगी संघर्ष में ही मुस्कुराती है सदा, आप भी इसका एक परचम उठा कर देखिए, आप भी इसका एक परचम उठा कर देखिए। अगर किसी के साथ भी ऐसा हादसा हो जाता है, अगर उसके अंदर हौसला है तो कोई भी चीज़ नामुमकिन से मुमकिन हो सकती है।
बहुत अच्छी बात आपने कही। वीरू जी, आप हमारे स्टूडियो में आए और इतनी सारी बातें आपने की, अपने अनुभव साझा किए, इसके लिए आपका बहुत बहुत
बहुत बहुत धन्यवाद।
मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है, पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। इन्हीं पंक्तियों को साकार करते हुए ये थे हमारे साथ गायक वीरू जोशी। अगली बार किसी नई शख्सियत के साथ फिर होंगे आपसे रूबरू। तब तक के लिए मुझे और हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।